Brij's Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं Karela Ka Bhujiya की रेसिपी शेयर कर रही हूँ और ये Karela Ka Bhujiya एकदम कड़वा नहीं लगेगा अगर आप इस तरह से बनाते हैं तो। यहाँ पर हम ले लिए हैं ढाई सौ ग्राम Karela. Karela को धोकर हम इस तरह से पतले पतले गोल गोल हम काट लिए हैं और नमक हल्दी डाल दिए हैं। नमक आधा चम्मच और हल्दी पाउडर भी आधा चम्मच डाल दिए हैं। अच्छी तरह से सबको मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से इसका जो कड़वापन होता है वो कम हो जाएगा। 10 से 15 मिनट इसको हम छोड़ देते हैं। 15 मिनट के बाद हम करेले का जो कड़वापन है वो निकाल लेंगे। नमक डालने से इसमें से थोड़ा सा पानी निकलता है, तो ये कड़वा पानी है तो इसको हम निकाल लेंगे। तो करेले का कड़वा पानी अगर निकल जाता है तो काफ़ी हद तक करेले का भुजिया या सब्ज़ी हम बनाते हैं तो कड़वा कम लगेगा। और इस तरह से सारे करेले का हम कड़वापन निकाल लिए हैं और इसको हम एक बार धो लेंगे करेले को, कड़वा पानी को हटा देंगे। फ्राई पैन गरम कर लेंगे, इसमें तीन बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे। तेल गरम होने के बाद हम Karela डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर हम करेले को भूनेंगे। तो लगातार चलाते हुए हम करेले को भून लेंगे। तो थोड़ी देर में इसका देखिए कलर चेंज होने लगा है। तो सात से आठ मिनट तक हम करेले को फ्राई कर लेंगे इस तरह से। तो Karela fry हो गया है, इसको बर्तन में निकाल लेंगे और इसी फ्राई पैन में हम चार बड़ा चम्मच सरसों का तेल डालेंगे और ऑयल गर्म होने के बाद आधा चम्मच इसमें काला सरसों डालेंगे और दो साबुत लाल मिर्च डालेंगे, दो चुटकी हींग डालेंगे। फ़ौरन चटकने के बाद इसमें पतले पतले कटे हुए हम प्याज डाल देंगे और थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि प्याज जल्दी से गल जाए और जल्दी से भून जाए। प्याज को भी मीडियम फ्लेम पर हम चलाते रहेंगे जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। Karela हम लिए हैं ढाई सौ ग्राम, तो प्याज भी हम ढाई सौ ग्राम यूज़ किए हैं। दोनों का मात्रा हम बराबर रखेंगे तो Karela कड़वा नहीं लगेगा। तो इस तरह से देखिए प्याज ब्राउन हो गया है, फ्राई हो गया है। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे, आधा छोटा चम्मच हम लाल मिर्च डाल देंगे। लाल मिर्च पाउडर अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग लेंगे। सभी को हम मिक्स कर लेंगे। उसके बाद हम फ्राई किया हुआ Karela डाल देंगे। एक बार हम इसको चला लेते हैं अच्छी तरह से। अब हम इसमें नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और सभी को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे प्याज और Karela दोनों फ्राई भी हो चुका है और पक भी चुका है, तो ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। लेकिन नमक डाल करके इसको दो मिनट के लिए हम ढककर लो फ्लेम पर पकाएंगे। तो कवर कर देते हैं और लो फ्लेम कर देते हैं। दो मिनट के बाद कवर हटा लेंगे और एक बार इसको चला लेते हैं। तो Karela Ka Bhujiya बन कर के तैयार हो गया है। हम Karela Ka Bhujiya को रोटी के साथ, पराठे के साथ और चावल दाल के साथ सर्व कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल रेसिपी है, आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। और आज की मेरी करेला भुजिया की रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे आने वाले रेसिपी के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.